जी हाँ दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि इस वक्त रेलवे ने नियम को थोड़ा सा चेंज किया है। waiting ticket लेके स्लीपर कोच में यात्रा नहीं कर सकते हैं, हमें जनरल कोच में सफ़र करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे बात यह आती है कि अगर आप एसी कोच में सफ़र कर रहे हैं और आपके पास चाहे वो विंडो का टिकट हो या फिर ऑनलाइन टिकट हो, उस केस में आपके साथ क्या होगा? क्या आपको यात्रा नहीं करने दिया जाएगा या फिर आपके ऊपर कुछ नियम लागू होंगे जो कि आपको उसको फॉलो करना पड़ेगा? इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. जी हाँ, जब भी आप ट्रेन पे सफ़र करते हैं तो दो टाइप के आप टिकट निकालते हैं, या तो निकालते हैं आप विंडो से या फिर आप निकालते हैं ऑनलाइन। तो हम सबसे पहले बात करेंगे ऑनलाइन का। एग्जाम्पल के तौर पे आपने एक टिकट निकाला, वो टिकट आपका ऑनलाइन है, लेकिन जब चार्ट प्रिपेयर हुआ वो एसी कोच का टिकट आपका रह गया वेटिंग और कंफर्म नहीं हुआ। उस केस में आपके साथ क्या होगा? यदि आप यात्रा करते हैं एसी कोच में ऑनलाइन टिकट लेके और वो भी वेटिंग है तो आपको बिना टिकट माना जाएगा, मतलब कि आपके पास कोई भी टिकट नहीं है। तो सबसे पहले आपके ऊपर जो पेनल्टी लगेगी वो लगेगी विदाउट टिकट की। उसके बाद क्या होगा, आपको एक पेनल्टी और देनी पड़ेगी, वो है नेक्स्ट स्टेशन आने तक की, मतलब कि आपका जो नेक्स्ट स्टेशन आएगा वहां तक की आपको पेनल्टी देनी है और नेक्स्ट स्टेशन आने पे आपको उतार दिया जाएगा। अब आप कहेंगे कि एक तो पहली बात मुझे विदाउट टिकट माना जा रहा है और पेनल्टी के तौर पे मुझे अगले स्टेशन तक का किराया भी देना पड़ रहा है और मुझे ये भी किया जाएगा कि उतार दिया जाएगा, लेकिन ऐसा क्यों, मुझे विदाउट टिकट क्यों माना जा रहा है? तो जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि ऑनलाइन टिकट जब आप बाय करते हैं तो वहां पे साफ-साफ लिखा होता है अगर ये टिकट कंफर्म नहीं होगा तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा, रिफंड मनी आपके अकाउंट में आ जाएगी, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे माना जा रहा है कि आप विदाउट टिकट हैं। अब यहाँ पे एक क्लॉज और भी आता है कि आपने फाइन भी दे दिया और आप अगले स्टेशन तक आपने उसका किराया भी दे दिया, आपको उतार भी दिया गया, तो आप क्या कर सकते हैं? तो आपके पास दूसरा ऑप्शन यही बचता है कि आप जनरल कोच में जाके सफ़र करें, जो कि काफ़ी ज़्यादा पेनफुल होगा। इतना पैसा देने के बावजूद आपको सफ़र करना पड़ रहा है जनरल कोच में, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। मैं तो रिकमेंड यही करूंगा कि अगर waiting ticket आपका है तो आप उसको कैंसिल करा दें और आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। दूसरी बात, अगर आपने ऑनलाइन बुक किया है और आपका waiting ticket रह जाता है तो आप चुपचाप जनरल टिकट लेके आप उसमें सफ़र कर लें और आप ये काम तो बिल्कुल भी ना करें। विदाउट टिकट आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपके लिए पेनफुल होगी। तो ये रही बात ऑनलाइन टिकट की। जब आप ऑनलाइन टिकट को बुक कर रहे हैं और बुक करने के बाद आपका टिकट वेटिंग रह जाता है तो आपको ये प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा और टीटी आपसे यही कहेगा। सेकंड नंबर पे आता है विंडो का टिकट। आपने एक विंडो से टिकट लिया और आपका टिकट एसी का जो टिकट है वो कंफर्म नहीं होता है, वेटिंग रह जाता है।
उस केस में जब अगर आप एसी कोच में चढ़ जाते हैं तो आपको विदाउट टिकट नहीं माना जाएगा, क्योंकि आपके पास एक कंफर्म टिकट है और ये टिकट आप विंडो पे ही जाके आप कैंसिल करा सकते हैं, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे विदाउट टिकट नहीं माना जाता है। लेकिन दूसरे नंबर पे बात यही आती है कि आपको नेक्स्ट स्टेशन जो भी आएगा वहाँ पे आपको उतार दिया जाएगा, पेनल्टी कुछ नहीं ली जाएगी, नेक्स्ट स्टेशन तक का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा क्योंकि आप विदाउट टिकट नहीं है, आपको वहाँ पे उतारा जाएगा और जनरल कोच में ही सफ़र करना पड़ेगा। तो जब भी आप एसी का टिकट बुक कर रहे हैं ये चीज़ ज़रूर देखें, अगर आपका एसी का टिकट वेटिंग है तो यहाँ पे आपको ऑनलाइन है तो वहाँ आप विदाउट टिकट माने जाएंगे क्योंकि ये waiting ticket है। और अगर आप विंडो से लेते हैं तो ये टिकट आपका कंफर्म नहीं है, तो टिकट तो रहेगा बट आप तब भी एसी में सफ़र नहीं कर पाएंगे और एसी कोच के अलावा आपको जनरल कोच में जाना पड़ेगा। तो सावधान रहिए और ये सारे क्लॉज को देख के जब भी आप एसी में सफ़र कर रहे हैं तो ज़रूर देखें, अदरवाइज़ आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो इसको लाइक ज़रूर करें।